नमस्कार, RKSMBK मुख्य आकलन जो तीन नवंबर से शुरू होने जा रहा है की गाइडलाइन जारी हो चुकी है। इसकी समय सारणी, प्रश्न पत्र आपको कैसे मिलेंगे, आप तक आपके विद्यालय में कैसे पहुंचेंगे, कब पहुंचेंगे और वितरण के बाद जब आपके पास पेपर आ जाए तो आपको क्या तैयारी करनी है, उसके पश्चात जो OCR सीट है उसको अपलोड करने का सही तरीका क्या है, पेपर जो है पेन से करवाएं या पेंसिल से, इससे संबंधित सभी गाइडलाइन जारी हो चुकी है। पूरी वीडियो को आराम से देखें ताकि कोई गलती न हो। कक्षा तीन से पाँच के लिए जो पेपर है उसी पेज को हमें अपलोड करना है, उस पर टिक मार्क करवाने हैं। पंद्रह प्रश्न आएंगे और उसी में आपको टिक मार्क करवाने हैं पेंसिल से। छः से आठ के लिए OCR सीट और प्रश्न पत्र अलग होंगे, आपको सिर्फ OCR upload करनी है, न कि पेपर। कक्षा तीन से पाँच और छः से आठ के लिए जो समय सारणी है वो इस प्रकार है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। प्रश्न पत्र वितरण के लिए समय सीमा और जो चार्ट है, शेड्यूल है, वो इस प्रकार रहेगा। आप तक प्रश्न पत्र एक से दो नवंबर को आपके विद्यालय में पहुंचेंगे, जो कि पीओ द्वारा पहुंचने हैं। संगणक के अंदर जो है विद्यालय रहेगा, अधिकृत व्यक्ति यहाँ पे है प्रधानाचार्य। वितरण के पश्चात आपको क्या कार्य करने हैं वो जानेंगे। प्रश्न पत्र पैकेट में आएंगे, बंद पैकेट में, जो आपको सावधानी पूर्वक अलमारी में रखने हैं, आपको नहीं खोलने हैं। तीन को एग्जाम होने हैं, तीन को ही खोलेंगे। एक और दो को दो दिन आपके विद्यालय में हो सकता है। एक तारीख को आपको प्रश्न पत्र मिले, हो सकता है दो को मिले। प्रश्न पत्र आप तीन को ही खोलेंगे जब समय सारणी बताई गई है। आकलन से एक दो दिन पूर्व ये जो समय सारणी है, जैसा कि आपको पता है तीन, चार और पाँच नवंबर को एग्जाम होने वाला है, ये समय सारणी है, फिर से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आकलन के दिन जो आपको प्रश्न पत्र बच्चों को देने हैं उसमें टिक मार्क आप पेंसिल से करवाएं। पहले रफ सीट में उत्तर लिखने का उनको अभ्यास करवाएं। कागज़ पर अपना नाम, रोल नंबर स्पष्ट रूप से लिखें। आपको कोई शंका है तो हाथ उठाएं, दूसरे कागज़ों में न देखें। टीचर उनकी थोड़ी हेल्प कर सकता है पढ़ने में, प्रश्न पत्र को समझने में, न कि उत्तर देने में। आकलन के दौरान शिक्षक द्वारा जो हेल्प है वो इस प्रकार दी जा सकती है। हिंदी के लिए शिक्षक प्रश्नों को पढ़ने में मदद कर सकते हैं, पैसेज पढ़ने के लिए, लेकिन उत्तर बच्चा स्वयं देगा। इसी प्रकार इंग्लिश और गणित के अंदर है। ये छात्रों के बैठने का चार्ट है, किस प्रकार आप बिठाएंगे। कक्षा एक से पाँच तक दो शिक्षक विद्यालय में, एक से पाँच जो है तीन शिक्षक विद्यालय, तीन चार पाँच, और एक से आठ चार शिक्षक विद्यालय, और एक से दस या बारह छः शिक्षक विद्यालय।
इस प्रकार आप रोल नंबर वाइज इनको बिठाएंगे। आकलन के पश्चात OCR की जो प्रक्रिया है, OCR का उपयोग इस प्रकार करना है छः से आठ के लिए, जो चारों बारकोड है वो अच्छे से दिखाई दे, फिर आपको अपलोड करना है। और तीन से पाँच के लिए जो प्रश्न पत्र है वो इस प्रकार जैसा कि आपके सामने है, चारों कॉर्नर उसके दिखाई देनी चाहिए और ये बिल्कुल फोल्ड नहीं होना चाहिए। और साथ में पेंसिल से टिक मार्क अच्छे से करवाएं, काटाबाडी न करवाएं। OCR के बारे में अन्य महत्वपूर्ण बातें इस प्रकार है। OCR आपको स्वयं को चेक नहीं करनी है, न कोई निशान लगाना है, न ही हस्ताक्षर करने हैं। एक बार पेपर कलेक्ट करने के बाद उत्तर पत्रक पर कोई परिवर्तन नहीं करना है। यदि गलती से बच्चा एब्सेंट मार्क कर दिया गया है तो ऐप पर सफलतापूर्वक पूरा बटन दबाएं। इसके बाद आपको विद्यार्थी के नाम का बटन दिखेगा, उसको दबाएं और OCR upload करें। यदि कोई विद्यार्थी एब्सेंट हुआ तो सात नवंबर से पूर्व उसका आकलन करवाएं, OCR सीट अपलोड करें। ध्यान दें कि बच्चे केवल टिक कर रहे हैं और कुछ नहीं। फोटो खींचते समय OCR और प्रश्न पत्र की फोटो जब खींच रहे हो तो इन बातों का विशेष ध्यान देना है। फोटो जब ले रहे हो रोशनी पूर्ण हो, धुंधली न हो, फोल्डिंग न हो, चारों कॉर्नर बराबर दिखाई दे, तभी अच्छे से फोटो आएगी। जैसा कि कुछ गलतियां पिछली बार की गई थी, ये जितने भी दिखाए गए हैं एक से छः तक, इस प्रकार इनमें से आपने कुछ भी किया है, बच्चे का फोटो लिया है, OCR या प्रश्न पत्र अच्छे से नहीं लिया है, तो ये सारे के सारे जो दिए गए हैं कट के निशान है, ये सारे के सारे गलत हैं, आपको ऐसे नहीं करना है। और सात से दस तक भी दिया गया है, फोटो में मोबाइल का मार्क नहीं आना चाहिए, फोटो टेढ़ी मेढ़ी दे रखी है वो नहीं आना चाहिए, फोटो के अलावा साइड का जो बैकग्राउंड है वो भी न आए। फोटो अपलोड करने का सही तरीका OCR और प्रश्न पत्र इसमें दिखाया गया है जो आपके सामने है, आप इसको कॉपी करें। इससे संबंधित कोई भी समस्या है तो आप टेलीग्राम RKSMBK 2022 और इसके साथ इसी यूट्यूब चैनल पर आप कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे संबंधित सभी दिशा निर्देश आपको यहीं बताए जाएंगे। वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।